लोकमाता देवी अहिल्याबाई होलकर के त्री शताब्दी वर्ष के उपलक्ष में निकाली गई वाहन रेली आठ दिसम्बर दोजार चौबिस रविवार दोपहर पॉने चार बजे रामपरसाद घाटी वाले बालाजी मंदर से प्रारम होकर लोकमाता देवी अहिल्याबाई होलकर के त्री शताब्दी वर्ष के उपलक्ष में आठ दिसम्बर दोजार चौबिस रविवार को एक वाहन रेली कायजन किया गया रेली दोपहर पॉन चार बजे रामपरसाद घाट घाटी वाले बालाजी मंदर से प्रारम होकर शहर के विविद्णमार्गों से गुजरती हुई रीजनल कॉलेज के सामने चौपाटी पर पहुँच कर संपन हुई नगर संग चालक खाजुलाल चोहान ने बताए कि लोकमाता एल्याबाई होलकर एक कुशल शाषक प्रशाषक तो थी ही थी बलकि वहद धर्मग्य भी रही आज उनके तीन सोवें शताबदी वर्ष पर उन्हें याद करते हुए अजे मेरु महानगर में विशाल वाहन रेली निकाली गई है जिसमें बड़ी संख्या में महिला पुरु शिवा बच्चे की शरिया रंग की पगडी और वस्त पहने हुए वाहनों पर सवार होकर इस रेली में शामिल हुए है देवी अहिल्या भाई हौलकर के तीन सो में जन्म जम्ती के अउसर पर पूरे देश के अंदर ये कार्यकरम आयोजित किये जा रहे है उसी कार्यकरम के निमित आज अजे मेरु महानगर में ये वाहन रेली निकाली जा रही है ये वाहन रेली गाटी वाले बालाजी से प्रारंब होकर के अजे मेरु महानगर के विविन मार्गों से होते वे लीजनल कोलेज तोपाटी पर समात होगी देवीक अहिल्य भाई नकेवल खुशल शासक एवां परशासकती बल्गीक वहक धर्मग्य नीतिक्य एवां कर्तग्य भी रही है आज संपूर्ण राज वुनके परती कर्तेग्यता ग्यापित करता है